गणेश चतुर्थी की ढेर सारी शुभकामनाएँ मेरी तरफ से। गणेश जी आपके घर में ढेर सारी खुशियाँ लेके आएँ और मेरे घर में भी लेके आएँ। अगर मेरे गणेश जी की प्रतिमा आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। कैसी लगी मेरे गणेश जी की प्रतिमा बताना। मैंने पहली बार बनाया गणेश जी की प्रतिमा, तो चलो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, बताना प्लीज़। तो यहाँ मैंने मिट्टी ले ली है, मिट्टी को मैंने अच्छे से छान लिया है और पानी भी ले लिया। पानी में डाल लिया थोड़ा सा गंगा जल, जिससे मिट्टी कैसी भी हो शुद्ध हो जाती है गंगा जल से। तो यहाँ मैं बनाऊँगी, मिट्टी को अच्छे से छान लिया मैंने और यहाँ एक मैंने वो ले लिया है, एक पट्टा सा मेरे पास पड़ा हुआ था, आप कुछ भी ले सकते हो जो उस पर बन जाए अच्छे से। तो यहाँ मैं मिट्टी को गीला कर लूँगी, ज़्यादा गीला भी नहीं करना, नहीं तो ऐसे रहली रहली सी लगती है, तो कम ही करना है। तो यहाँ मैं बनाती हूँ। तो यहाँ मैं स्टार्ट करूँगी। यहाँ मैं नौ गोले से बना लूँगी, एक बड़ा एक छोटा एक छोटा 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 करके ऐसे बना लूँगी, नौ बना लूँगी और उससे जल्दी बन जाता है। ऐसे करके मैं बना लेती हूँ, नौ गोले बना लेती हूँ, एक बड़ा फिर एक इससे छोटा एक इससे छोटा, ऐसे करके। अब गोल करके मैं यहाँ पे दिखाती हूँ आपको। मैंने भी पहली बार बनाए हैं, अगर कोई गलती हो तो प्लीज़ माफ़ कर देना। जैसे भी बने हो, मैंने पहली बार बनाया, मेरा मन किया तो यहाँ मैं ऐसे बना दूँगी। मुझे तो बहुत इजी लगे और मैं हर साल अब बनाऊँगी, कभी मार्केट से नहीं लूँगी, मैं घर में ही गणेश जी बनाऊँगी। तो मैं यहाँ से बना रही हूँ। यहाँ मैंने उनका पेट बना दिया और यहाँ मैं बनाऊँगी उनके पैर, ऐसे करके दोनों साइड उनके मैं पैर बना लूँगी। बिल्कुल मैंने भी पहली बार बनाए तो कोई गलती हो तो बताना, और भगवान तो पहली बार बनाते, गलती सब माफ़ कर देते। तो मैंने इनके यहाँ पैर बना दिए और यहाँ मैं लगा दूँगी उनका जनेऊ, जैसे वो जनेऊ डालते हैं वो लगा दूँगी मैं। और प्लीज़ बताना कैसे बने मेरे गणेश जी की प्रतिमा। मन में भाव होना चाहिए। मैं उनके हाथ बना लूँगी ऐसे करके, ऐसे करके और घुमा दूँगी। उसी के पैर के ऊपर ही लगाना है, पीछे की साइड करके ऐसे मोड़ के। तो यहाँ मैं इनके हाथ बना दूँगी, यहाँ बना दूँगी उनका मैं मुंह, जो मैंने नौ गोले बनाए थे, एक बड़ा एक छोटा एक छोटा ऐसे करके, तो आप देखना। तो यहाँ मैं इनको अच्छे से अच्छे से सेट कर दूँगी बढ़िया से। मट्टी की मिट्टी को ज़्यादा गीला ना करें। और यहाँ मैं उनकी सू, जो सूंड होती है वो बना दूँगी। देखो मैंने उनकी सूंड बनाई है। तो यहाँ मैंने एक माचिस की तीली ली थी, उसमें गोल गोल डाल के मैंने तीन ऐसे उनका मुकुट जैसे बना दिया है। एक माचिस की तीली में लेके गोले तीन गोले डाल दिए और ऐसे करके सेट कर दिया है।
ऐसे मैंने सेट कर दिया। अब मैं इनके बनाऊंगी कान। तो कान के लिए मैं थोड़ी सी मिट्टी लेके चौड़ा सा करके और साइड साइड से ऐसे दबा देना है, तो इनके कान बन जाएंगे। मुझे तो बहुत इजी लगे बनाना, मैंने सोचा ट्राई करती हूँ। प्रतिमा को देख देख के भी आप बना सकते हो। तो यहाँ मैं कान को अच्छे से सेट कर दूँगी और मिट्टी गीली ना हो, क्योंकि बाद में पानी लगा के अपन को अच्छे से चिकना सेब चिकनाहट से सेब देनी पड़ती है तो अच्छा लगता है। देखो मैंने यहाँ इनके कान बना दिए। थोड़ा सा माचिस की तीली से लाइन लाइन कर दूँगी। मेरे पास जो घर में मिट्टी थी मैंने उसके ही बनाए हैं। आगे से मैं पहले से इनके लिए मिट्टी बना के रेडी करके रखूँगी। मिट्टी जो थोड़ी सी चिकनी होती है, ज़्यादा चिकनी वाली मिट्टी नहीं है। तो यहाँ मैं बना दूँगी गणेश जी का चूहा, जो उनके साथ रहता है, उनकी सवारी रहती है। मुझे बताना मेरा चूहा कैसा लगा, क्योंकि मुझे बनाना नहीं आता, बस मैंने बना दिया, मुझे जैसा अच्छा लगा वैसा बना दिया मैंने तो चूहा। तो यहाँ मैंने चूहा भी बना दिया कान्हा जी का, और आंखें भी बना दी, मुकुट भी बना दिया उनका, गोल गोल बिंदी कर करके देखना, देखो आंखें बना दी, मुकुट बना दिए, चूहा भी बना दिया। तो यहाँ मैं मिट्टी के मोदक भी बना देती हूँ फ़िलहाल, लेकिन मैं प्रसाद में तो बनाऊंगी, लेकिन यहाँ मैं मिट्टी के मोदक बना दी। तो यहाँ मेरे गणेश जी की प्रतिमा बिल्कुल बन के तैयार हो गई है। तो प्लीज़ बताना मेरे गणेश जी की प्रतिमा कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। अगर मेरे गणेश जी की प्रतिमा आपको बहुत अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe, like, comment, share, bell icon को हिट करना, जिससे कि मेरी नई वीडियो मिल जाए।